हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विकास और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप भी इस्तेमाल करते हो लैपटॉप और आप अपने लैपटॉप में गूगल फ़ोटोज़ इस्तेमाल करना चाहते हो यानी डाउनलोड करना चाहते हो तो कैसे करें, कैसे इंस्टॉल करें या कैसे ओपन करें, आइए जानते हैं। तो यहाँ पे आप उसे डायरेक्ट ओपन कर सकते हैं आसानी से बिना डाउनलोड किए। इसके लिए चाहिए आपको एक वेब ब्राउज़र। तो मेरे हिसाब से आप गूगल क्रोम ब्राउज़र इस्तेमाल करें, ये ज़्यादा सेफ़ है और इजी और फास्ट है, तो इसको इस्तेमाल करें। और दूसरी चीज़, ये कैसे डाउनलोड किया जाता है, इसके लिए आपको यूट्यूब पे ढेर सारी वीडियो मिल जाएंगी कि गूगल क्रोम कैसे डाउनलोड करें लैपटॉप में, और फिर इसे ओपन कर लीजिए, डाउनलोड करके ओपन कर लीजिए। अब यहाँ पे आपको मिलेगा यहाँ पे एक पेज, तो यहाँ पे आप सर्च करें गूगल डॉट कॉम, तो गूगल डॉट कॉम सर्च करें और एंटर करें। ये वाला पेज आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको मिलेगा साइन इन कॉर्नर पे, इस पर क्लिक करें। यहाँ पे आपको अपनी जीमेल आईडी सिलेक्ट करनी है, वो वाली जिस जीमेल आईडी की आप फ़ोटोज़ यानी कि जिस जीमेल आईडी से आप गूगल फ़ोटोज़ इस्तेमाल करते हो। तो अगर आपको नहीं पता कि कौन सी वाली जीमेल आईडी हमको लॉगिन करनी है तो आप अपने मोबाइल में जाइए, जो गूगल फ़ोटोज़ आप इस्तेमाल कर रहे हो, और गोल आइकन मिलेगा आपको यहाँ पे, इस पर क्लिक करोगे तो ऊपर वाली जो जीमेल आईडी है या जो सी जीमेल आईडी आप देखना चाहते हो वो इसके अंदर आप लॉगिन कर लीजिए। तो मैं ये वाली करूँगा सबसे टॉप वाली, वरना आपको डायरेक्ट साइन इन का पेज मिल जाएगा। यहाँ पर डालिए अपना पासवर्ड, जो भी आपका पासवर्ड है, और एंटर कर दीजिए। थोड़ा सा वेट करिए, यहाँ पे आपके पास फिर से वही पेज आ जाएगा। अगर ऐसा पेज नहीं आता है तो फिर से गूगल डॉट कॉम सर्च कर लीजिए। तो गूगल डॉट कॉम सर्च कर लेता हूँ, एंटर करता हूँ, ऐसा पेज आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको मिलेगा यहाँ पे नौ डॉट यानी कि नाइन डॉट मिल जाएंगे, इस पर क्लिक करें। यहाँ पे आपको मिलेगा एक ऑप्शन फ़ोटोज़ यानी कि गूगल फ़ोटोज़, इस पर क्लिक करें और यहाँ पे नेक्स्ट करने को कहता है तो नेक्स्ट करें। हो सकता है एक बार आप फिर से आपसे पासवर्ड पूछेगा तो अपना पासवर्ड फिर से डाल दीजिए और एंटर कर दीजिए। थोड़ा सा इंतज़ार करिए, करीबन एक या दो मिनट का मुश्किल से आपकी सारी फ़ोटोज़ यहाँ पे आ जाएंगी। तो मैंने इसलिए इसे यूज़ करा है क्योंकि मुझे एक फ़ोटो चाहिए था इसके अंदर से। तो जैसे कि मुझे यहाँ पे ये वाला फ़ोटो चाहिए, तीन फ़ोटो चाहिए मुझे ये वाले, तो मैं इनको सिलेक्ट कर लेता हूँ पहले।
फिर यहाँ पे सिलेक्ट करने के बाद आपको मिलेंगे यहाँ पे तीन डॉट, इस पर क्लिक करें। यहाँ पे आपको मिलेगा डाउनलोड, इस पर क्लिक करें। थोड़ा सा वेट करें, आपके जो फ़ोटोज़ हैं वो डाउनलोड हो जाएंगे। उसकी एक जिप फाइल बनेगी, वरना आप इस पर राइट क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा कॉपी लिंक एड्रेस। आप इसे यहाँ से ओपन कर सकते हो डायरेक्ट, अगर देखना चाहो तो देख सकते हो, और डाउनलोड करना चाहो तो यहाँ पे डाउनलोड करोगे तो यहाँ पे एक एक करके डाउनलोड हो जाएगा। अगर आप एक साथ डाउनलोड करोगे तो जिप फाइल बनेगी, अगर आप एक एक करके डाउनलोड करोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो ध्यान रखिएगा इस बात का। तो हो चुकी है हमारी फ़ोटो, यहाँ पे आ चुकी है, हम इसे ओपन कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी और नई वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ।